दोस्तों दुनिया वर में पोरन देखना लोगों को काफी पसंद आता है। इसलिए इन फिल्मों का बिजनिस बाकी फिल्मों से लगातार बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि पोरन फिल्मों की ऐसी काली सचाई भी होती हैं जिसे लोगों के सामने नहीं लाया जाता जिसे आप सुनोगे तो आप भी चोग जाओगे पोरन एक्टर सुटिंग से पहले खाना नहीं खाती क्यूंकि उन्हें अपना पेट सपाट दिखाना पड़ता है बोलीवुड में आइटम सोंग करने वाली अभी नेत्रिया भी ऐसा ही करती है लेकिन पोरन है दोस्तो एक छोटी सी फिल्म की सूटिंग भी घंटो चलती है जिसमें होलीवुड या बॉलीवुड फिल्मों की तरह पूरा सेट होता है जब तक कि सेट तयार नहीं हो जाता मेल एक्टर को पूरी तरह अपने लिंक को तनाव में रखना होता है जो कि आम तोर पर गुप्त काम होता है लेकिन उन्हें ये सब के सामने करना पड़ता है सोची अगर कोई आप से कह कि आपको दस लोगों के सामने संभो करना है तो आप कैसा फिल करेंगे पोरन स्टार भी वैसा ही महसूस करते हैं उन्हें लगातर बेसरम होकर ये काम करना पड़ता है करना पड़ता है वो भी बिना किसी पार्टनर के साथ ये सब अकेले में नहीं बलकि ओडिशन लेने वाले के सामने करना पड़ता है जो कि किसी के लिए भी आसान नहीं होता जाजातर फिल्मों के सूट में कंडों का यूज नहीं किया जाता इसी कारण कई बार ये एक्टर और एक्टर्स HIV positive हो जाते हैं हर साल ऐसे मामले आते ही रहते हैं लेकिन film industry ऐसे मामलों को दबा देती है दोस्तो female heroine को period आयो और pain हो रहा हो तब भी suit करना पड़ता है कई बार पूरे सपता काम करना पड़ता है बागी दिनों के साथ संडे की दिन भी काम करना पड़ता है पूरन stars अंदर से चाहिए कितने भी दुखी क्यों न हो उन्हें कैमरे पर हमेशा खूस होकर देखने वालों को खूस करना पड़ता है पूरन actors कभी भी suit करते वक्त enjoy नहीं करते हैं ये उनका एक तरह से काम होता है जिसे जितनी देर director चाहता है करना ही पड़ता है क्योंकि कई बारों ने ऐसी position में भी scene suit करना पड़ता है जिसमें भी comfortable नहीं होते लेकिन director के कहने पर वैसे ही लेटे रहना होता है जिसके कारण कई बारों के गुप तंग भी छिल जाते हैं तो दोस्तो पूरन फिलमों जोग इतना भी अच्छा नहीं है जो बाहर से दिखाई देता है इसका एक उधारन ये भी है कि कई actor और actors इसमें कविल कुछ ही महीने काम करते हैं और बाद में से चोड़ कर चले जाते अगर ये इतना ही अच्छा होता तो बलाई से कोड़ चोड़ता तो दोस्तो आपको इस इंडस्टरी के बारे में क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं